नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस एपिसोड में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे जीभ से खून आने के कारण और इसके बचाव के घरेलू उपचारों के बारे में। दोस्तों, बहुत से लोगों में ब्रश करते वक्त या कुछ खाते वक्त जीभ से खून बहने लगता है। जीभ से खून बहने के कई कारण हो सकते हैं। इनमें से कुछ बेहद आम होते हैं, जैसे खाते वक्त जीभ का कट जाना या कभी ब्रश से ज़्यादा तेज लग जाना। वहीं कई तरह के संक्रमण और घाव भी जीभ से खून बहने का कारण बन सकते हैं। आमतौर पर थोड़ा सा रक्तस्राव चिंता की बात नहीं है, लेकिन अगर ये बहुत बार होता है या लगातार हो रहा है तो यह एक गंभीर समस्या हो सकती है। पर सबसे पहले आपको ये जानना होगा कि ये परेशानी होती क्यों है और अगर ये कोई गंभीर बीमारी का लक्षण तो नहीं, तो इसे आप पहचानेंगे कैसे। तो चलिए दोस्तों, आइए जानते हैं इसके बारे में। ज़्यादातर लोगों को समय समय पर जीभ से खून आने का अनुभव होता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि आपकी जीभ का स्थान ऐसा ही है कि मुंह की कई गतिविधियों के वक्त ये चोट की चपेट में आ जाते हैं। आपकी जीभ कई चीज़ों से घायल हो सकती है, जैसे जीभ का कट जाना, दांत में ब्रेसिंग की वजह से, डेंचर की वजह से, टूटे हुए दांत के कारण, रेडिएशन थेरेपी के कारण या तेज़ी से खाने की वजह से। दोस्तों, जीभ से खून आने के पीछे हो सकते हैं ये कारण। Oral fungal infection, candidiasis and thrush जैसे फंगल संक्रमण आम हैं। थ्रश सबसे अधिक बार शिशुओं में देखा जाता है या ऐसे लोगों में जिनकी प्रतिरक्षा प्रणाली काफ़ी कमज़ोर होती है। इसके अलावा एंटीबायोटिक्स लेने वाले लोगों में भी जीभ में फंगल इन्फेक्शन होने के कारण जीभ से खून आ सकता है। थ्रश और अन्य मौखिक खमीर संक्रमण के कारण दर्दनाक सफ़ेद या पीले सफ़ेद धब्बे या मुंह और गले के पीछे खुले घाव होते हैं। इसके कारण कई लोगों को खाने और निगलने में काफ़ी परेशानी होती है। अधिकांश परिस्थितियों में थ्रश गंभीर नहीं है। ओरल फंगल इन्फेक्शन का आमतौर पर जीभ देखकर ही पता लगाया जा सकता है। वहीं इसमें एंटीफंगल क्रीम का उपयोग थ्रश और अन्य फंगल संक्रमणों को कम कर सकता है। अगर संक्रमण अधिक व्यापक है तो आपको डॉक्टर मौखिक एंटीफंगल दवाओं को लिख सकता है। मुंह में दाद का होना। ओरल हार्पीज एक संक्रमण है जो हार्पीज सिम्प्लेक्स वायरस के कारण होता है। मौखिक दाद के अधिकांश मामले एच एस वी वन से होते हैं, जिन्हें आमतौर पर मुंह का दाद कहा जाता है, जबकि एच एस वी टू या जननांग दाद या त्वचा में त्वचा के संपर्क में प्रशिक्षित होता है। एच एस वी वन को कभी-कभी तौलिए, पीने के चश्मे, कांटे, आदि के माध्यम से फैलता है। इनका मुंह के संपर्क में आने से यह फैल सकता है और आमतौर पर ये चुंबन या मौखिक सेक्स के माध्यम से भी हो जाता है। यह एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में हो सकता है। ओरल हर्पीज में व्यक्ति को सुस्ती और बुखार हो सकता है। छाला होने पर अगर इसे ठीक न किया जाए तो ये भी मुंह का दांत हो सकता है। मौखिक दांत के लक्षणों में शामिल है लाली और दर्द, दाने या तरल पदार्थ से भरे फोफले, फोफले के गुच्छे जो एक साथ बढ़ते हैं, एक बड़ा घाव बनाते हैं, मुंह में खुजली या जलन, ब्लड वेसल्स और लिम्फ प्रणाली की खराबी। जीभ के रक्तस्राव रक्त वाहिकाओं के विकृतियों के कारण हो सकता है, जिसे हीमोंगियोमास भी कहा जाता है, या लिम्फ प्रणाली की असामान्यताओं के कारण भी हो सकता है, जैसे कि लिम्फैंगियोमा और सिस्टिक हाइग्रोमा। ये स्थितियां अक्सर सिर और गर्दन पर पाई जाती हैं और बहुत गंभीर होने पर मुंह में ज़्यादातर मामलों में बच्चे इन स्थितियों के साथ पैदा होते हैं। बच्चों की दो वर्ष की आयु तक ये तमाम विकृतियों को देखने को मिलती हैं। वैज्ञानिकों का मानना है कि वे ब्लड वेसल से जुड़ी परेशानियों के कारण होता है। ये परेशानियां पूरी तरह से मेडिकल कंडीशन से जुड़ी हुई होती हैं, इसलिए ऐसा होने पर आपको डॉक्टर की मदद लेनी चाहिए। राहत के लिए कुछ घरेलू उपचार। दोस्तों, जीभ पर एक साफ कपड़े में बर्फ लपेटकर खून बंद होने तक कोमल दबाव डालें, पर इसे करने से पहले अपने हाथों को अच्छी तरह से धोना सुनिश्चित कर लें। खट्टी दही खाएं। यह आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ावा देने और पाचन में सहायता करने में भी काफ़ी मदद करता है। एक कप गर्म पानी में एक चम्मच नमक या बेकिंग सोडा मिलाएं और इसका उपयोग प्रतिदिन कई बार अपने मुंह पर कुल्ला करने के लिए करें। एंटीसेप्टिक माउथ वॉश या बराबर भागों में हाइड्रोजन पेरोक्साइड और पानी के मिश्रण के साथ प्रतिदिन कई बार गोगल करें। ज़्यादा से ज़्यादा ठंडी चीज़ें खाएं और ठंडे पानी पिएं। दोस्तों, यदि ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इसे अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि वह भी इस जानकारी का लाभ उठा सकें। दोस्तों, आज के एपिसोड में बस इतना ही। नेक्स्ट एपिसोड में फिर मुलाकात होगी एक नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।